तो जैसा कि दूस्तो आप सभी को टाइट ओट हमने देखे पता चाने चुगा आज कस वीडियों बात के निचारे रिजल्ट के उपर दूस्तो इससे पहले की वीडियों आपको बताए ते की भी हार्वुर्मेटी रिजल्ट का फाइनल डेट जारी कर दिया गया है तो दूस इसके बारें विस्तार से जानते तो वीडियों को सुरूज लेकि अंतक बने रहें सो नमस्कार मेरा नम सोनु आप देख रहें एजुकेशना गुपता जोटब चैन पर पहली बारों तो चैनको सब्सक्राइब कर लिए साथ में एक बैल आइकन हो उसको भी दावारी ताकि इस वीडियो आपको मिलता है फिल्कु फिरी दूस्तों वीडियो को सुरूज वीडियो को लाइक करें दूस्तों आपके लिए इतना मेहत करके वीडियो बनाते तो वीडियो को एक लाइक कर दे और दोस्तों साथ ही अपने दोस्त में फेस्वुक गुरूप और सुरूप म वारिम अच्छी सिर्फ जानने की लिए क्या है यसी में आपको झनकाली gözंड देंगे सारा बात जानने के लिए अंतक बने रहे और दोस्तों जो यह अपर दोस्तों कृमेंट बॉक्स तो चलिए इसके बारे विस्तार से जानते है कि आप लोग का किस दिन रिजल्ट जारी होने वाला कितने बज़े जारी होने वाला ठीक है आपी देख सकते हैं कि बिहार बोड रिजल्ट दोचार पीस देट एंड टाइम जाने किस दिन और कितने बज़े होंगे गोसित बिहार बोड दसमी के नतीजे तो चलिए नीचे जानते हैं अच्छे से सभी बातों का आप ध्यान से सुनें ठीक है आपी दिख सकते हैं बताएगा है बिस्तार से आप साम की घोसना का इंज़ार कर रहे चात्रों के लिए अच्छी खबर है पराप्ति जनकारी के अनसार बी एस इबी बिहार बोड रिजल्ट दोचार पीस इनकी घोसना आज या कल यानि 19 मौई या 20 मौई की साम को पांच बजे बात जारी की जा सकते हैं तो दोस्तों आपी द आच बजे की बात रिजल्ट जारी कर दिया जाया ठीक है और भी नीचे विस्तार से बताया चले आपको अभी हम बतारते हैं आपी देख सकते हैं कि बिहार बार्मी बोर्ड परिच्छा की पहिनाम की घुसना काफी पहले कर चुकी है ठीक है लेकिन पूरे दिस में कोबिड 2019 महामारी की रोग ठाम के लिए लगाए गए लोकडाउन की कारण कोप्यों का मुलाइंकन अभी तक नहीं हो पा रहा था ते तो आप सब को पता हैं कि लोकडाउन की बज़े सी कोप्यों का मुलाइंकन इसे पहले नहीं हो रहा था लेकिन कोप्यों का मुलाइंकन अब यहाद दोपर ने दो चताइए कांपों के चलते राजे में 10 वी की बोट परिच्छा की कांपी का मुलैंकन सुरू कर आया गया और अब बिहार बोट की आंसे सिट की जाच का कालें पूरा किया जा चुका है साथ ही विहार बोड ने अब दजमी की कापी के मुलैंकन के अधार पर टॉपर्स की काप्यों की जाज फिर से सुरू कर दिया है और इनका वीडियो कॉलिंग के माधम से वेरिफीकेशन की परकिरिया सुरू की जाने की खबर आ रही है तो दोस्तो कोपी के मुलैंकन खतम होने के वाद जो टॉपर है वीडियो कॉलिंग के जर उनसे इंटर्विव लिया जाएगा ठीक है और आज लिया जा रहा होगा ठीक है और आज साम में रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा या आज साम में नहीं होता है तो कल साम में रिजल् को लेकर उमीद की जा सकते हैं कि दसमी की नतीजे की घोस्तना उल्टी गिंती शुरू हो चुकी है ऐसे में संभव है कि बिहार में टिक रिजल 2020 की घोस्तना आज या कल यानि मंगल बार उनैस मौई या बुद्वार 20 मौई 2020 की साम को पांच बजे की आसफास कर दी जाएगी ठीक है यहां पर और भी पाता है कि अचले आपको अभी बता दें बिहार बोड रिजल 2020 डेट और टाइम को लेकर चात्रों को ऑफिसल वेपसाइट पर विजित करते रहना चाहिए साथी पाइनायम की घोस्तना के बाद चात अपने नतीजे बिहार बोड के ऑफिसल वेपस लाइक करें और अपने दोस्तों में जाज़ेदा सेयर करें साथी फेस्बुक गूरूप और अर्शबुक गूरूप में भी सेयर करें ताकि जितने भी सोला लाग से अधिक चात्रा एकजाम दिये हैं 2020 में और रिजल्ट का बेसावरी से इंग जार कर रहे हैं तो वह सभी क पाएंगे आप नीचे कॉमेंट करें टिक और बिहार के आप लोग कोन से जीले सितना ही आपको कॉमेंट करना है और इसी परकार के वीडियो पाने के लिए चैनल पर पहली बार दो चानल को सब्सक्राइब के लिए ताकि लिए इस वीडियो आपको मिलता रहे बिलकु फिर तो चली दोस्तों फिर मिलें किसी और वीडियो के साथ जाहिन आप सभी का दिन सुभो